साथियों नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं fungalmastitis के बारे में। ये देखिए, ये जो गाय का अडर दिखाई दे रहा है, इस पे इस तरीके की कंडीशन हो जाती है। तो आज हम बात करने वाले हैं इस बीमारी fungalmastitis के बारे में। यदि यह हो जाए तो हमें कैसे डायग्नोस करना चाहिए और इसका हम क्या ट्रीटमेंट करें कि पशुओं में यह ठीक हो जाए। साथियों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों, बात करते हैं हमारे इस चैनल newdodiyavetsclub पर एमपीडी, जिसको कि हम मिडल पटेला डेस्मोटोमी बोलते हैं, सरन बोलते हैं, कि ऑपरेशन की प्रैक्टिकली क्लासेस चल रही है। यदि आपको सीखना है तो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं, इस नंबर पर आप संपर्क करें। साथियों, बात करते हैं सबसे पहले इसके सिम्टम्स की। तो इसके, अ, सबसे पहले सिम्टम्स ये देखिए, इस तरीके से अडर पे छाले दिखाई देंगे। यह इसका मेन सिम्टम्स है। पशुओं में, गाय भैंस में ज़्यादातर देखने को मिलती है। और जब सिम्टम्स हमें देखने को मिलेंगे, इस तरीके से छाले देखने को मिलेंगे और छाले हो के फट जाएँगे और इस तरीके से पानी निकलेगा। उसके बाद धीरे-धीरे पशुओं का जो दूध उत्पादन रहता है, दूध उत्पादन कम हो जाएगा। यह भी सिम्टम्स हमें देखने को मिलेगा। और पशु क्या रहता है, पशु थन को हाथ नहीं लगाने देगा, यह सिम्टम्स हमें देखने को मिलेगा। कभी-कभी थन पे हल्का सा सूजन आ जाता है, छाले पूरे थन पे फैल जाते हैं, कभी-कभी पक जाते हैं, कीड़े भी पड़ जाते हैं। यह सिम्टम्स हमें देखने को मिलता है। ये सारे सिम्टम्स हमें fungalmastitis रहता है उसमें देखने को मिलेगा। यदि आप सही से डायग्नोज कर लेंगे, इसको पहचान लेंगे तो इसको आप ठीक कर लेंगे, वरना आप कुछ भी ट्रीटमेंट कर दें, जो आप दूसरा ट्रीटमेंट करते हैं, एंटीबायोटिक नहीं लगाते हैं, इससे समस्या और बढ़ जाती है और पशु में ये छाले बढ़ जाते हैं और थन खराब हो जाता है। कभी-कभी जो टीट रहता है, जो थन रहता है, वो इस बीमारी से गिर जाते हैं टूट टूट के, कभी तो पूरा थन खराब हो जाता है। तो यह एक fungalmastitis है। यदि आप समय रहते इसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो पशु पूरी तरीके से खराब हो जाएगा। इससे पशु मालिक को भी बहुत ज़्यादा हानि देखने को मिलेगी। एक तो पशु, अ, जो रहता है वो दूध नहीं निकालने देगा और बछड़े को दूध भी नहीं पिलाने देगा। ये सिम्टम्स हमें देखने को मिलेगा और धीरे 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 पशु का जो दूध रहता है वो पूरी तरीके से चला जाएगा। तो हमें इसका समय रहते ट्रीटमेंट कर लेना चाहिए। देखिए, अब हम बात करते हैं fungalmastitis के ट्रीटमेंट की। तो इसका ट्रीटमेंट हमें जब भी हम कर रहे हैं तो ऐसे थन पे हम जब भी ऐसा देखने को मिले तो हमें हल्दी जो रहती है, टर्मरिक जो रहती है उसको लेना है और देसी घी जो रहता है उसको लेना है और इसका लेप बनाकर इस अडर पे लगाना है। यह क्या आयुर्वेदिक है और इस अडर में, इस बीमारी में, fungalmastitis में हल्दी प्लस घी दोनों मिलाकर यदि आप लगाएँगे तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, मक्खियाँ नहीं बैठने देगा और इस घाव को पूरी तरीके से रिकवर कर लेगा और ठीक कर लेगा। तो ये देसी इलाज में हमें जब तक पशु का घाव ठीक नहीं हो जाए तब तक तो हमें हल्दी प्लस देसी घी का लेप लगाना है।
यह हमें विशेष ध्यान रखना है। जहाँ जहाँ छाले हैं, जहाँ जहाँ घाव हो रहे हैं, वहाँ पर हमें इस लेप को लगाना है। इसके बाद हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो देखिए, इसमें कैप्सूल आते हैं एन बायोफ्लेम 400 नाम से। तो एन बायोफ्लेम जो कैप्सूल लेते हैं 400 सौ के, यह हमें दो कैप्सूल सुबह और दो कैप्सूल शाम के हिसाब से बीडी देना है और लगातार पाँच से सात दिन तक देना है। इस बीमारी में इस कैप्सूल का डोज ये फंगल को नष्ट करने के लिए रहते हैं, तो आप इसका प्रयोग पाँच से सात दिन तक करना है। सात दिन तक आप करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके साथ में आप एक से दो दिन के लिए एंटीबायोटिक जो बोलस रहती है, एक एक बोलस सुबह शाम आप जो भी उपयोग कर सकते हैं, ओफ्लोकाइंड है या सेप्टेक है, जो भी आपको समय से मिल जाती है, दो दिन उस बोलस का प्रयोग आप कर सकते हैं। देखिए, एंटीबायोटिक बोलस यदि घाव ज़्यादा बन जाए, पस आने लगे तो आप कर सकते हैं, क्योंकि एक बोलस सुबह और एक बोलस शाम के हिसाब से दे सकते हैं, कहीं किसी तरह का साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, तो आप एंटीबायोटिक का प्रयोग भी कर सकते हैं। और हमने जो बताई है एन बायोफ्लम 400 की बोलस, इसका आप प्रयोग करके देखिए, आपको फील्ड में अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा और ऐसे केस को ठीक किया जा सकता है। fungalmastitis पूरी तरीके से रिकवर हो जाते हैं। यदि आप समय रहते फंगल का ट्रीटमेंट करेंगे तो ठीक होगा, वरना ऐसे केस को ठीक नहीं किया जा सकता है। साथियों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।